माध्य परदेश के खरगोन में राम मंदीर पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले से पहले कॉलेज शात्राओं ने ली आमन चेन और शान्ती बनाये रखने की शपत ली सुप्रीम कोर्ट के निर्णे में मंदीर बने या मस्जीत कॉलेज शात्राओं को है मंजूर शहर में आमन चेन शान्ती बनी रहे ऐसा शपत लेकर किया वादा बड़ी संख्या में छात्राओं ने शपत पत्र पर हस्ताक्षर कर अधिकारियों के साथ ली सेलफी उलेखने है कि अती समवेदन शिल जीलों में खरगोन भी शामिल है सुप्रीम कोर्ट में आयोधिया राम मंदिर को लेकर आने वाले फैसले को लेकर जहां खरगोन जीला और पुलिस प्रसासर ने कमर कस ली है वहीं दूसरी और अमन चेन शान्ती के लिए शपत ली कि राम मंदीर अयोधिया को लेकर सुप्रीम कोर्ट का जो भी फैसला आएगा हमें मनजूर होगा शहर की शान्ती के लिए शोशल मिडिया पर किसी तरह का भड़काओं मैसेज नहीं करेंगे लोगों को समझाएंगे और शहर में शान्ती व्यवस्ता कानून व्यवस्ता कायम रहे एसा प्रयास करेंगे एस पे सुनिल कुमार पांड़े और एडिशनल एस पी शर्शी कांत सकंकने सहीद प्रोफेसर की उपस्तिती में सेकड़ों की संक्या में कॉलेज की छात्राओं ने सफ़त गरहन की खरगों से अजेई तिवारी की रिपोर्ट लाइंस क्लब, रोटरी क्लब, फुलिस प्रशासन और सभी बच्चे मिलके एक अभियान चला रहे हैं जिसका यह उद्देश है कि खरगों शेहर में अमन और शेंति कायम रहे देश में अमन और सांथी कायम रहे, इसको लेके बच्चों ने बहुत प्रतिवध्यता जताई है उन्होंने अपने अस्ताक्चर किये हैं और अपने वाट्सेप ग्रूप में डाले हैं सदिक्चक मोद है और संक्टन सभी यहां मौजूद है और सभी लोगों ने इसमें बहुत उत्सा दिखाया और शेहर में अमन चैन कायम रहेगा यही अपील है कि जो ऐसे लोग जो वाट्सेप का दुरूप्यों कर रहे हूं या सूचना या ब्रामक फेला रहे हूं उन पर हमारी बच्चियां कोलेज के बच्चे सब नजर रखे हुए हैं पुलेस प्रिसासन नजर रखे हुए हैं और इसके लावा सभी अमन शान्ति की अपील कर रहे हैं सब्सकर साथ किस दढ़ बैजर लियाकि सर्चात्र में नगे जो आगामी अभी मान्यर नेर लिसे अध्यामूद्दे को लेके आने वाला है उसको लेके लोगों को जागरों किरना और लोगों और उसी परिपेच में, यह जो गर्स कॉलेज है, इसमें एक कार्करम हुआ, जहाँ पे सभी बच्चीयों ने यह सपत लिया, कि उनको भारत के संविधान और कानून में पूरी आस्था है, और इस चिले शहर की सान्ती बेवस्था भाईचारा बंदुत्तो बनाए रखने में वो भरपूर सरयोग करेंगी और जहां तक उनसे हो सकेगा वो इसमें मदद करेंगे और इसको जादा से जादा लोगों तब पहुंचाएंगे और प्रचारित करेंगे इस तरह का जो बच्चियों के बीच मेसेज था इसमें पुलिस दूसरे जो जिले के सामाजिक संस्थाए हैं यह सब लोग मिल के करवा रहे हैं लोगों के बीच जा रहे हैं इसके पीछे हमारा उद्देश यह था कि जो बच्चे हैं बच्चियां हैं इनका समाज पे अपने परिवार के बड़ा बड़ा पॉजिटिव प्रभाव रहता है यह अगर किसी चीज के लिए बोलेंगे तो निश्चितर सिव वो असर करती है और यह जागरूप लोग होते हैं नई उमर के होते हैं अच्छी सोच के होते हैं साकारात्मत विचार रहते हैं तो यह अगर इसमें जोड़ जाएंगे जैसा हमने वहां बात की और वो बच्चियां तयार हुए कि आज से कुछ सामाज कि आगे माध्यम से भी सरुन को उसमें एक चीज ये भी आई थी चुकि आजकल नई उमर के बच्चे जो कालेज स्कूल जाते हैं वो सोचल मेडिया प्यक्टिव रहते हैं के ग्रूप्स रहते हैं तुन्हों ने वो सपत का प्रारूप अपनी तरफ से अपने अपने कानूं बेहुस्था भाईचारा समाजिक समरस्ता बनाए रखने में वो मदददार सामिल होगा केंपेन भी चला अस्ताक सर अभ्यान भी चलाए क्या गेना आपको हमारी कॉलेज साज्की करने महावी द्याले में इस पी सब आयो और हमोरे सफेट दिलाया कि आधा का जो भी फेसला आएगा हम उस पर आवल उतरेंगे अगर कोई भी ऐसा वाटसप पे फेक वीडियो हमारे मंदिर का हो या मजीद का हो हम खरगुन सर में ऐसे ही सांती बनाए रखेंगे अभी आप से असक्षर भी कराएं कहां तक इसको ले जाएंगे घर मोहले गली वोटसप सभी जगे यह वीडियो वाइरल कर देंगे और यह जो सब दिला हम यह भी सभी वीडियो या महले अब देख रहे हमारा चैनल